Welcome back my friends, मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नए और फ्रेश वीडियो में, जहां पे आपको जानने को मिलेगा कि यदि आपके पास यदि ओप्पो का कोई भी स्मार्टफोन है, जी हां, आपके पास यदि ओप्पो का कोई भी स्मार्टफोन और आपका स्मार्टफोन यदि लॉक हो चुका है बिल्कुल इस तरह से, जैसे कि आप यहाँ पे लाइव देख सकते हैं, और आपने बहुत कोशिश कर लिया इसे unlock करने का, लेकिन फिर भी आप इसे unlock नहीं कर पा रहे हैं, तो आप आज के इस वीडियो में ये जानेंगे कि आप इजीली अपने स्मार्टफोन को किस तरह से reset कर सकते हैं और उसे यूज कर सकते हैं, वो भी बिना एनी डेटा लॉसेस। याद रखिएगा, मैंने कहा बिना किसी भी डाटा के लॉस किए आप अपने स्मार्टफोन को unlock करने के बाद इस्तेमाल कर पाएंगे, वो भी बहुत ही सिंपल से ऑफलाइन मेथड के द्वारा। तो इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा, बिना हड़बड़ाए, बिना वीडियो को स्किप किए आपको ये वीडियो पूरा देखना है, तभी आप इस मेथड को सीख पाएंगे। तो चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को यहीं पे शुरू करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स, मेरे हाथ में जो स्मार्टफोन है, आप जान रहे हैं कि ये एक ओप्पो का स्मार्टफोन है, दूसरा ओप्पो का स्मार्टफोन मेरे पास यहाँ है जो कि एक सस्ता वाला ओप्पो का स्मार्टफोन है, लेकिन ये एक महंगा ओप्पो का है। ओप्पो कोई भी हो कोई मैटर नहीं करता, बस ओप्पो का स्मार्टफोन होना चाहिए। और हम आपको आज के इस वीडियो में इसे लाइव यहाँ पे unlock करके दिखाएंगे। तो हमें कौन-कौन से स्टेप लेने हैं, चलिए वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। सबसे पहले जो आपका ये लॉकिंग डिस्प्ले है, जहाँ पे आपका पिन pattern password डालने का ऑप्शन आता है, आपको यहाँ पे चले जाना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे में इमरजेंसी कॉल का ऑप्शन आप देख रहे हैं, आपको यहाँ भी आ जाना है। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका इमरजेंसी कॉल्स ओनली का जो ऑप्शन है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब आपको यहाँ पे कौन सा स्टेप लेना है, आपको मैं बता दूं, यदि आप स्मार्टफोन के पुराने यूजर हैं तो आपको ये बात अच्छे से पता होगा कि सॉरी मैंने रियलमी का स्मार्टफोन बोला, यदि आप स्मार्टफोन के पुराने यूजर हैं तो आपको ये बात पता होगा कि किसी भी स्मार्टफोन के सेटिंग में एक ऑप्शन होता है जिसका नाम होता है इमरजेंसी डेवलपर ऑप्शन। जी हाँ, उसे नॉर्मल भाषा में डेवलपर ऑप्शन ही सिर्फ कहा जाता है। तो आपको भी डेवलपर ऑप्शन में जाना है और आपको उसे एक्टिवेट करना है। लेकिन अभी आपका स्मार्टफोन लॉक है, आप अपने डेवलपर ऑप्शन में नहीं जा सकते। तो उस केस में आपको करना क्या है कि यहाँ से एक हमें उसे कमांड भेजना है, कोड भेजना है, ताकि आपका भी डेवलपर ऑप्शन एक्टिवेट हो जाए। तो उसके लिए हमें जो यहाँ पे कमांड डालना है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। वो जो कोड है वो है उसके लिए आपको उसके बाद यहाँ पे आप जो यहाँ पे जो कोड देख रहे हैं, आपको इसी कोड को अपने लॉक हुए स्मार्टफोन में इस्तेमाल करना है और आपको इस नंबर पे कंटिन्यूअसली सेवन से टेन टाइम आपको यहाँ पे इसे कॉल करना है। तो चलिए इसे जल्दी से कॉल करते हैं। कॉल करने के बाद आपको एक ओके का मैसेज आएगा, आपको यहाँ पे इसे ओके कर देना है। सेम आपको प्रोसेस सात से दस बार आपको करना है, तभी आपका ये डेवलपर ऑप्शन आपका एक्टिवेट हो पाएगा। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे ऑलमोस्ट दस बार कर दिया है। अब आपको इन नंबरों को यहाँ से हटा देना है, लेकिन One by one, sorry one by one आपको इन नंबरों को यहाँ से इस तरह से हटा देना है। अब आपको जो दोस्तों यहाँ पे अगला स्टेप लेना है वो है मास्टर अनलॉकिंग मोड, यानी कि गूगल एफआरपी कोड का इस्तेमाल करना। लेकिन उसके लिए जो कोड है वो डिफरेंट है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये जो कोड है दोस्तों ये बिल्कुल भी आपका आ, मतलब कांस्टेंट नहीं रहता है, ये हर महीने चेंज होता रहता है और हर एक स्मार्टफोन का अलग अलग होता है। तो यदि आपका ये कोड काम नहीं करेगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए कमेंट आप हमें कर सकते हैं ताकि आपको हम सुटेबल कोड आपको रिप्लाई में दे सकें और उसका इस्तेमाल करके आप भी अपने हैंडसेट को unlock कर पाएँ। फिलहाल आप जो कोड देख रहे हैं इस कोड पे आपको सिर्फ दो बार कॉल करना है। पहला बार जब आप कॉल करेंगे आपको यहाँ पे इसे ओके कर देना है और जब आप दूसरी बार इसे कॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे इसे ओके नहीं करना है। अब आपको दोस्तों डायरेक्ट यहाँ पे इसे ऊपर की तरफ स्लाइड करना है और आप दोस्तों देख सकते हैं आपका यह स्मार्टफोन सक्सेसफुली unlock हो चुका है, वो भी बिना एनी computer और बिना एनी डेटा लॉसेस, पूरा ऑफलाइन प्रोसेस है। यदि आपका नहीं हुआ, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए कमेंट करें और बताएं कि आपके पास कौन सा स्मार्टफोन है और आप किस महीने में उसे unlock करने की कोशिश कर रहे हैं।